वे राजस्थान के श्रीगंगानगर के रहने वाले कॉमेडियन श्याम रंगीला वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। और बता दें कि मशहूर कॉमेडियन श्याम रंगीला आम आदमी पार्टी में भी शामिल हुए थे। कुछ ही समय बाद उन्होंने स्वतंत्र रूप से काम करने का निर्णय लिया। वाराणसी में सातवें चरण एक जून को मतदान होना है। sach bedhadak से बातचीत में श्याम रंगीला ने चुनाव रणनीति पर बात की, सुनिए क्या कुछ कहा।
कॉमेडियन श्याम रंगीला एक बार फिर सुर्खियों में हैं। अब की बार उन्होंने वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। तो हमसे सीधे बात करने के लिए मौजूद हैं श्याम रंगीला जी। सर, किस तरह से डिसीजन लिया और क्यों इस निर्णय को लेने की ज़रूरत पड़ी?
देखिए, डिसीजन तो हमने लिया ऐसे ही देखते देखते, जो चीज़ें चल रही है उसको देख के डिसीजन लिया हमने। और ज़रूरत इसलिए पड़ी कि जो एक तो चुनाव जो 2024 का है, ये किसी को पता ही नहीं लग रहा कि चुनाव है क्या। एक तो वैसे ही पता नहीं लग रहा, और दूसरा फिर जो चीज़ें हो रही है सूरत में हुआ और ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि अगले 2029 में तो बिल्कुल ही पता ना लगे कब सरकार बन गई, कब क्या हो गया। तो इसलिए मैंने कहा यार कुछ पता तो लगे लोगों को, लोगों तक कुछ बात तो पहुँचे। तो हमने सोचा कि हम लड़ेंगे चुनाव। फिर
अच्छा, वाराणसी से आप चुनाव लड़ रहे हैं क्योंकि राजस्थान के रहने वाले हैं, तो वहाँ पर किन मुद्दों को लेके चुनाव लड़ेंगे?
मुद्दे वही होंगे हमारे जो मोदी जी वहाँ पे लेके गए थे पहले। मोदी जी भी तो वाराणसी के नहीं रहने वाले थे, हम भी नहीं हैं, लेकिन वाराणसी के लोग और वाराणसी की जनता ने मुझे बताया है कि वहाँ के लोग वहाँ के लोग बाहर वालों से भी उतना ही प्यार करते हैं, वो फ़र्क उसमें समझते नहीं है। पीछे इतिहास भी उन्होंने बताया हमें कि भाई यहाँ पे जो भी लड़ा है वो लगभग बाहर का ही था और उन्होंने ये कोई भेदभाव रखा नहीं है। बाकी जो मुद्दे हैं वो जो वो हर शहर के मुद्दे जो होते हैं वो लगभग एक प्रकार के ही होते हैं, लेकिन जो हमारा जो मुद्दा है वो वाराणसी को एक पूरा देश मान करके हम चल रहे हैं कि वाराणसी के जरिए पूरे देश की जनता तक हम पहुँचे।
अच्छा श्याम जी, आम आदमी पार्टी आपने ज्वाइन की थी, तो अब निर्दलीय आप चुनाव लड़ेंगे?
बिल्कुल।
तो निर्दलीय ऐसा क्यों? पार्टी के बैनर के तले क्यों नहीं?
पार्टी पार्टी जो है, पार्टी अभी गठबंधन में है और गठबंधन के अंदर कांग्रेस भी है। कांग्रेस के जो है वो अजय राय जी हैं वहाँ पे। तो अजय राय जी जो राजनीति में बहुत समय से कर रहे हैं काम और चुनाव भी लड़े हैं। तो अब मैं जा कर के उनसे कहूँ कि भैया अब मुझे आप गठबंधन में टिकट दो, आम आदमी पार्टी से कहूँ, अब अजय राय जी ना लड़के अगर मैं लड़ूँ वहाँ पे तो वो एक तरीके से होगा कि मैं कोई पार्टी से लड़ रहा हूँ। उसके अलावा मुझे मुझे नहीं लगता मुझे किसी पार्टी से लड़ना चाहिए। मेरा मैं अगर लड़ता तो आम आदमी पार्टी से लड़ता, अब वो गठबंधन में है तो मेरा कोई हक नहीं बनता। हाँ, उनको अगर लगता है कि हाँ इससे इसको लड़ाना चाहिए तो वो अजय राय जी की आगे की प्रोसेस होगी, अगर वो चाहते होंगे तो करेंगे डिस्कशन।
अच्छा, तो श्याम जी, लोकतंत्र को बचाने की बात भी आपने की, आपने ट्विटर पे वीडियो डाला, तो कैसे लगता है आपको लोकतंत्र को बचाना चाहिए?
जी।
किन बात पे लगता है कि लोकतंत्र को बचाना चाहिए?
देखिए, लोकतंत्र को बचाना चाहिए ये मैं कह रहा हूँ। ये मुझे लगता है कभी कभी कि यार मुझे नहीं और भी लोगों को आगे आना चाहिए था। चंडीगढ़ में जो हुआ, चंडीगढ़ के अंदर कोर्ट ने बोला है कि ये मतलब लोकतंत्र की हत्या हो रही है, ये आप कर क्या रहे हो, मतलब कोर्ट बोल रहा है, मैं नहीं बोल रहा हूँ। तो मैं तो वो बता रहा हूँ लोगों की ये हो रहा है और लोगों को समझ में पता नहीं क्यों नहीं आ रहा। जो लोग मुझे भी आज कुछ लोग कह देते हैं कि आप चल दिए वाराणसी चल दिए, क्या लोकतंत्र की हत्या हो रही है। तो आप देखो ना कैसे हत्या नहीं हो रही है। आप सूरत में देखो कैसे हत्या नहीं हो रही है, आप इंदौर में देखो, मतलब दो, दो पार्टियां हैं, कांग्रेस और बीजेपी, हम मानते हैं कांग्रेस का जो कैंडिडेट है वो बीजेपी के साथ बैठ के बढ़िया हंस रहा है, गाड़ी में जा रहे हैं और वो उसकी फोटो भी डाल रहे हैं। तो लोकतंत्र की हत्या ही है, और ये कैसे नहीं है हत्या।
तो ये थे हमारे साथ श्याम रंगीला। कैमरा पर्सन दिनेश मेहरा के साथ मैं कुणाल भटनागर, sach bedhadak, जयपुर।